यह कहानी वर्ष 2005 की सच्ची घटना है, जब मैं इंजीनियरिंग कॉलेज के प्रथम वर्ष में एडमिशन लेने जा रहा था। कॉलेज में रैगिंग कल्चर चरम पर था। इसका अंदाज़ा इसी बात से लगा सकते हैं कि कॉलेज आने के पहले धनबाद स्टेशन पर ही मेरे कई बैचमेट्स इसका शिकार हो गए थे। स्टेशन स्टेशन पर ही मेरे कुछ बैचमेट्स ने अलर्ट कर दिया था कि कोई भी पूछे तो बिल्कुल नहीं बताना है कि फ़र्स्ट ईयर से हो। सुबह सुबह हम सभी अपने हॉस्टल पहुँच गए, जहाँ रैगिंग की खबरों का बाज़ार गर्म था और डर का माहौल था। हमेशा यहाँ तक कि सोते समय भी इंटरव्यू वाली फॉर्मल ड्रेस पहन के सोना था, वो भी मई जून वाली गर्मी में। रैगिंग के प्रथम दर्शन हुए मेस के डाइनिंग हॉल में, जहाँ एक दो सीनियर मेघनाद जैसी गर्जना करके मेरे एक बैचमेट पर गालियों की बौछार कर रहे थे। कारण यही कि नज़र उठा के सीनियर को देख लिया था उसने। खौफ इतना ज़्यादा कि किसी के निवाले हलक के नीचे नहीं उतर रहे थे। अगला नंबर किसका होगा, हम यही सोचकर एक दूसरे को देख रहे थे। नब्बे डिग्री पर झुककर उसने सीनियर को विश किया, तब जाकर कहीं वार्निंग देकर उसे छोड़ा गया। दिन भर इस बात के चर्चे हुए, जिसने डर को और बढ़ाया ही। दिन भर की थकान के बाद हम सभी चले गए सोने। इसके बाद जो हुआ वो और भी ज़्यादा खौफनाक था। तो हुआ यूँ, हम सब की रात की नींद उड़ गई जब एक पत्थर हमारे रूम की खिड़की का शीशा तोड़ते हुए गिरा। मैं और मेरे साथी चोटिल हो गए। पत्थरबाजी और गालियों के साथ हमें खिड़की खोलने के आदेश दिए जा रहे थे, ताकि खिड़की के बाहर से ही रैगिंग लिया जा सके। वो कम से कम आठ दस की संख्या में थे। नहीं खोलने पर हर रूम की खिड़की को पटक कर तोड़ा जाने लगा। अंदर का दृश्य ऐसा था मानो बाहर भूल भुलैया वाली मंजौलिका भूतनी हो। हम में से किसी को समझ नहीं आ रहा था कि क्या करें। खोलें तो रैगिंग और ना खोलें तो सूद समेत बाद में रैगिंग। अंदर हम सब झुंड बनाकर लेकिन खौफ में थे। धीरे धीरे रूम की खिड़कियाँ खोली गईं और हो गई रैगिंग शुरू। हम सबने इस डर का सामना मिलकर किया। पिटाई, गाली और अन्य तरीकों से रैगिंग ली गई। कुछ खट्टे कुछ मीठे अनुभवों के साथ रैगिंग एक ना भूला जा सकने वाला वाकया बन गया। आज भी हम फ्रेंड्स मिलते हैं तो उस रात की बात अनायास ही उठ जाती है। जीवन की विभिन्न परिस्थितियाँ भी हमारी इसी प्रकार से परीक्षा या रैगिंग लेती है, पर डर से अगर हम उनसे भागेंगे तो जीत नहीं मिलेगी। जीत तो तब मिलेगी जब हम उनका सामना करेंगे।
क्या आपने कभी रैगिंग या रैगिंग जैसी परिस्थितियों का सामना किया है? अपने सच्चे अनुभव कमेंट करके ज़रूर बताएँ। इसी प्रकार की अन्य अच्छी और सच्ची कहानियों को लेकर आएगा आपके लिए nunukahaniyan. लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद। Thanks for watching.